वैलन्टेस यहां कैंसर को मात देने में पूर्टेह सक्षम रेजिडेट टॉमो थेरेपी मशीन से इलाज किया जाता है टॉमो थेरेपी चैंसर रोग्यों के लिए किसी वर्दान से कम नहीं कैंसर मरीजों के लिए समर्पित उतरी भारत का एक मातरू हॉस्पिटर वालेंटेस, मवाना रोड, मसूरी, मेरट यह बात दीगर है कि उत्राखंड के मुख्यमंति द्वारा यात्रा इस्थिद करने के बाद यूपी सरकार के पास फिलान कोई चारा नजर नहीं आता है इसका एक मात्रकारण उत्राखंड इस्थित हरिद्वार है जहां से कावण ये पवित्र गंगज लाकर शिवालियों पर अरपन करते है उत्राखंड सीम ने स्पष्ट क्या है कि हरिद्वार को कोरोना महमारी का केंदर नहीं बनाया जा सकता साफ है जब कावण ये हरदवार ही नहीं जा सकेंगे तो फिर कावण यात्रा का क्या उच्छित रह जाएगा इस बीच कावण यात्रा को शैशर्ट मंजूरी देने के बाद यूपी सरकार के फैसले पर सुप्रीम कोट ने सते ही संग्यान लिया है इसके बाद नोटिस जारी कि आगेहा शुक्रवार को इस पर सुमाई होगे आए पहले देखते हैं क्या कहा उत्राखंड के मुख्य मंत्री पुशकर सिंग धामी ने अधर खूल ने बाया गया तो हरिदवार को हम जो है को ना महामारी का यह मिलाना चाहता है लोगों का जीवन हमारे लिए प्राद भीटता है हम उससे तिल्वार में कर तक के उसना कोई कोई कोदाई ही इसलिए हमने यात्रा इसकी तर देख लिए तो कह चूए है कि 25 से हम श के अंदर को कोई कावडिया आते हैं तो उनको रोका जाएगा क्या कोड़ी वश्ता रहेगी हम सबी से अपील करते हैं कि कोरोना महामारी चल गई है इसमें लोगों का जिलन बचाना ज्याना जहूंगी है और भगवान को कि अच्छा नहीं लगए और किसी की जान जाएगी उत्राखंड में कावड यात्रा में हर साल सावन में करोडों कावडिये हरिद्वार पहुंचते हैं शरधालू हरिद्वार से गंगाजल लेकर अपने ग्रह राज्ये लोटते हैं ये लोग भगवान शिव के जलाभिशेक के लिए गंगाजल लेने आते हैं जाएदितर यह हरे द्वार पहुंचे थे यूपी उत्राखंड और केंद्र को नोटेस देते हुए कोट ने कहा है कि प्रधान मंत्री भी कोरोना की तीसरी लहर के प्रती लोगों को आगहा कर चुके हैं ऐसे में हम संबंधित राज्यों का रुख जानना चाहते हैं अगर बात की जाए त यूपी सरकार शर्तों के साथ यात्र को मुझोरी दे चुकी है अब दोनों राज्यों वे केंद्र सरकार का रख जानने के बाद सुप्रीम कोर्ट का कावन यात्रा को लेकर क्या निर्णे होगा इस पर सभी की नज़रे लगी हुई है उत्राखंड में लगतार दूस्रे सा कावन यात्रा रख किये गई है सुप्रीम कोर्ट के रुख पर बनी रहेगी हमारी नज़र है इस खबर में फिलाल इतना है कोरोना की तीसरी लहर को रोकने के लिए हमें और अधिक सतर्ता बरतनी के जरूरत है भीड़ वाले इलाकों में जाने से बचे जब तक जरूरी नह हो घर से ना निकले जरूरत है अपना भाट ख्याल रखने की नमस्कार कर दो